नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं विनय तिवारी एक बार फिर आपके अपने परिवार SSC adda247 में हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं और आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई को बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार जल्दी से आ जाइए। हाँ, थोड़ा सा कुछ आ, सेटिंग वगैरह चल रही थी, मतलब सिस्टम में, बस वही थोड़ा सा वो हो गया, कोई बात नहीं। आप लोग सब लोग आ जाइए, प्रॉपर चीज़ें रहें, इस वजह से थोड़ा सा उसको सेट करना भी आवश्यक था, ज़रूरी था। तो आप सभी लोगों को very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram and सत श्री अकाल। आप लोग होप सो अच्छे होंगे। देखो मौसम चेंज हो रहा है, अपना ध्यान रखो, घर वालों का भी ध्यान रखो, because अभी बीमार पड़े तो बहुत दिक्कत हो जाने वाली है, समझ गए। इसलिए सब लोग जल्दी जल्दी आ जाएंगे, यहाँ पर जुड़ जाएंगे। हाँ बेटा, very good morning, very good morning Khushi, very good morning. हाँ हाँ बेटा ठीक है, उसमें मैं ही पढ़ाने वाला हूँ। यस बेटा, ये न्यू क्लासेस हैं। देखो ये क्लास रेगुलर सुबह दस बजे लाइव रहेगी हमेशा, ठीक है। आप लोग की यह क्लास रेगुलर सुबह दस बजे आप लोग की लाइव रहेगी, रोज सुबह दस बजे, रोज सुबह दस बजे आपकी यह क्लास लाइव हुआ करेगी, रोज सुबह दस बजे, ठीक है। देखो आप लोग को मैं एक बात बताऊं तो आप लोग को पता है।
कि एसएससी के सीजीएल टीयर टू की कल आ गई है आंसर की। तो जिन लोगों ने टीयर टू का एग्जामिनेशन दिया था उन लोग के लिए आ, कल एक और चीज़ ओपन हुई, मतलब आंसर की आने से ये पता चल जाता है कि उनके रॉ मार्क्स कितने आ रहे हैं, और रॉ मार्क्स के बाद एक बार आइडिया लग जाता है। हाँ खुश रहो बेटा सीमा, खुश रहो खुश रहो, सभी लोग खुश रहिए यहाँ, ठीक है। हाँ तो सभी लोग बढ़िया तरीके से हम लोग रेगुलर बेसिस पर यह क्लास करते हैं, रोज़ सुबह दस बजे ये क्लास हुआ करेगी। तो चलिए शुरू करते हैं, समय नहीं लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की ऐप डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा। जिन्होंने अब तक ssc adda को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बताइए, ट्राई करिए जल्दी जल्दी। खुश रहिए बेटा, खुश रहिए सभी लोग। चलिए चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है बेटा, जल्दी से देखिए और बताने का कष्ट करिए इसका क्या आंसर आएगा। नहीं नहीं बेटा आशीष ऐसा नहीं, बिल्कुल रेगुलर होगी, उसके लिए बिल्कुल निश्चिंत रहिए। चलिए पहला क्वेश्चन, बातें बंद, राम राम राधे राधे होता रहेगा हमारा लोगों का जी। दो सौ तिरपन सबसे पहले शिवानी ने आंसर करा, ओके बताइए तो बाकी लोग बताइए क्या आंसर आ रहा है जी। अब हमारे पास अगर एक यहाँ से एक छोटा सा सिंपल सा कॉन्सेप्ट देखो तो हमें ये पता है, यहाँ से ये आपको एक आइडिया है कि अब यहाँ नब्बे आ रहा है तो मतलब हम लॉजिक जो सेट करेंगे वो इन दोनों से सेट करेंगे। यहाँ पर एक सौ छियासी मतलब लॉजिक इससे सेट होगा और यहाँ सेट करके हमें लॉजिक बताना है क्या बनेगा। हाँ, और बाकी अभी किसी का आंसर नहीं आया है कि क्या आंसर बनेगा। जी बेटा बताइए बताइए जल्दी जल्दी सारे लोग बताइए तो इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा। तो बताइए बताइए। नोबडी। क्या बात है, आंसर नहीं आ रहा है किसी का। देखो ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, सीरियसली बता रहा हूँ, बहुत आसान सा क्वेश्चन है और आप सारे लोग इसका आंसर निकाल सकते हो, लेकिन नहीं, आप लोग निकालना ही नहीं चाह रहे। चलो देखा जाए, कोई आंसर नहीं आया भाई साहब। चलो आओ अब समझाता हूँ, बहुत आसान है। इधर देखो, अगर मैं 18 का माइनस कर दूं 12 से तो कितना आएगा, 6 आएगा। कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को? मतलब डिफरेंस, ऐसे इसका डिफरेंस लोगे तो कितना आ जाएगा, ऐसे ही इसका डिफरेंस लोगे तो कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। इसका डिफरेंस लेंगे कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। इसका डिफरेंस लेंगे कितना आ जाएगा, 6 में से 3 गया 3 और 3 में से गया 2, 23। ये तो सबको क्लियर हो गया ना, मतलब पहले हमने इन नंबर्स का क्या ले लिया, डिफरेंस ले लिया। ओके चलो अब उसके बाद देखो इस वाले नंबर में मल्टीप्लाई कर, देखो 12 गुणे छः और प्लस अट्ठारह, तो बारह छः बहत्तर और प्लस अट्ठारह कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 90 ही आ जाएगा। इसको भी चेक करना चाहो तो कर लो। देखो तो 16 गुणे दस प्लस छब्बीस, मतलब जो डिफरेंस आएगा उसका पहले वाले मल्टीप्लाई कर, जो डिफरेंस आएगा उसका पहले वाले मल्टीप्लाई कर दो, जो डिफरेंस आएगा पहले वाले मल्टीप्लाई करके ये दूसरा वाला नंबर उसमें जोड़ दो, तो प्लस छब्बीस कर देंगे। देखो 160 और प्लस छब्बीस कितना हो जाएगा, एक सौ छियासी, वन एटी सिक्स हो जाएगा, एक सौ छियासी हो जाएगा। क्लियर है यहाँ पर? तो सेम ऐसे यहाँ देखो तो तेरह गुणे तेरह गुणे तेईस और प्लस छत्तीस ऐसा करना है। तो तेरह तीन उनतालीस का नौ, तीन हासिल लगा, तेरह दूना छब्बीस और तीन उनतीस, छब्बीस और तीन उनतीस और प्लस छत्तीस ये हो गया। जोड़ दें, नौ छः पंद्रह का पाँच, फिर एक हासिल लग गया, मतलब दो सौ पैंतीस, तीन सौ पैंतीस आ जाएगा, थ्री थ्री फाइव आ जाएगा, थ्री थ्री फाइव आ जाएगा। और आप लोगों का आंसर है option number A, option number A. अब बताओ समझ आया इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया मेरे सेरो? ऑप्शन नंबर ए हो गया। कैसे निकला आपने देखा कि हमने पहले इन दोनों नंबर्स के डिफरेंस लिए, डिफरेंस जो आया उसको पहले वाले नंबर से मल्टीप्लाई करके दूसरा वाला ऐड कर दिया और हमारा आंसर।
हाँ लॉजिक सोचते सोचते दिमाग घूम गया, कोई बात नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है, टाइमर स्टार्ट हो चुका है। दस है, सत्रह है, छब्बीस है, उनतालीस है, पचास है। इसमें से आपको बताना है कौन सा वाला अलग है। बताओ जल्दी जल्दी, कौन सा अलग है। और अगर ये नहीं निकाल पाए ना तो गड़बड़ है। चलो आ जाओ, इसमें कौन सा डिफरेंस है? तो समबडी आर सेइंग सर उनतालीस को अलग कर दो यहाँ। आ जाओ देखते हैं, ध्यान से देखिए। अगर हम ये देखें दस सात सत्रह प्लस सात किया, सत्रह और छः और तीन नौ, सात और नौ ये हो गया, प्लस सात प्लस नौ। यहाँ देखो ये क्या दिख रहा है आपको, ये ऑड नंबर दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसमें ग्यारह जोड़ दूं, इसमें कितना जोड़ दूं, आ, नहीं सात नौ, हाँ ये ग्यारह, अगर ग्यारह जोड़ूं तो ये कितना आ जाएगा, सैंतीस आ जाएगा। फिर तेरह जोड़ दूं तो देखो ये पचास हो जाएगा। दैट मीन्स यहाँ पर क्या आएगा, जो अलग हो गया वो है आपका बी वाला ऑप्शन, बिकॉज जो ये सीरीज थी वो कैसी थी, ऑड नंबर सीरीज थी। कैसी सीरीज थी मेरे शेरों, ऑड नंबर सीरीज। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन, सिलॉक्स, ये नीचे का ऑप्शन कट रहा होगा आप लोग का, तो जो ये ऑप्शन है ओनली सेकंड फॉलो है, बता दे रहा हूं मैं, डी वाला, D option only second follow. ठीक है, चलिए बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर बनेगा। थैंक यू बेटा, सभी लोग जल्दी जल्दी आ जाओ, जुड़ जाओ, शेयर करते रहा करो अपने इस सेशन को, अपने सारे मित्रों को यहाँ पर जोड़ लीजिए जिन्हें आप लोग अभी तक ना जोड़ पाए हों। बताइए।
चलिए ओनली थर्ड फॉलो, आ जाओ। यहां पर बोला है ऑल बैट आर विकेट, सारे के सारे जो बैट हैं वो क्या हैं, विकेट हैं, वो सारे के सारे जो बैट हैं वो विकेट हैं। ऑल पैड आर बॉल, अब देखो पैड और बॉल का कोई रिलेशन अभी नहीं क्योंकि ये बैट है और ये विकेट है, ठीक है। चलो फिर सम विकेट आर बॉल, तो सम विकेट आर, अब यहां पर बॉल आ गई, और ऑल पैड आर बॉल मतलब पैड इसके अंदर बनेगा ऐसे, समझ गए, ये बन गया इसका। अब आपसे पहला क्या बोला है, all wicket are pad is a possibility. देखो सारे के सारे विकेट पैड हो इस बात की संभावना है, यस। देखो अगर मैं इसे अलग से समझाऊं आप लोग को तो ये कुछ इस तरीके का है कि सारे के सारे जो पैड हैं वो क्या हैं, बॉल हैं, और जो कुछ बॉल हैं वो क्या है, विकेट है। अब यहाँ पर देखो इस पैड का इस विकेट से कोई कंफर्म रिलेशन दिया है नहीं, तो लेकिन यहाँ चूंकि क्या लगा हुआ है, पॉसिबिलिटी लगा हुआ है बेटा, यहाँ पर क्या लगाया गया है, पॉसिबिलिटी लगाया गया है, इस वजह से ये वाला क्या है, ठीक है। फिर बोला है नो विकेट इज पैड, कोई विकेट पैड नहीं है, तो ये वाली बात सरासर गलत हो गई। क्यों, उसको सीधा सीधा मैं बोलूं, ये पूरा क्वेश्चन कैसा है, पॉजिटिव है, ये पूरा क्वेश्चन कैसा है, पॉजिटिव है, और ये वाला जो कंक्लूजन है वो कैसा है, मतलब क्वेश्चन पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, इस वजह से गलत। और यहां पर देखो no bat is pad is possibility, तो no bat is pad is a possibility. अब एक बात बताओ, यहां पर नो की जो संभावना बोला है, यहां पर जो नो की संभावना बोला है, यस। अब देखो हमें कोई श्योरिटी तो है नहीं कि बैट का पैड से रिलेशन क्या होगा, हम लोग इसे कहते हैं कांट से बोलते हैं, और या तो इसे डाउट बोलते हैं कई लोग, और या तो इसे हम लोग, मैं बोलता हूं इनडायरेक्ट, मेरी भाषा में इसे क्या बोलता हूं मैं, इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट का मतलब होता है जब आपको कोई रिलेशन क्लियर ना हो। इनडायरेक्ट क्या होता है, जब कोई रिलेशन क्लियर ना हो उसे इनडायरेक्ट कहते हैं। तो इनडायरेक्ट होने का मतलब सिंपली ये हो गया कि अब पॉसिबिलिटी में अगर कोई चीज दी जाएगी, चाहे वो ऑल में आए कंक्लूजन, चाहे वो सम में आए, चाहे वो नो में आए और चाहे वो सम नॉट में आए, वो सारे के सारे पॉसिबिलिटी में क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। और यहाँ भी देखो पॉसिबिलिटी लगी है तो इस वजह से ये भी सही है। और आपका answer only one and three follow option number A चला जाएगा। कितने लोगों का ऑप्शन नंबर ए आंसर है? सर ऑल विकेट की पॉसिबिलिटी नहीं होगी, कहाँ गया बेटा? सिंपल, इधर आओ। जब हमें ये पता ही नहीं कि पैड का विकेट से क्या रिलेशन होगा, विकेट का बॉल से रिलेशन क्लियर है सम, लेकिन इस पैड का विकेट से रिलेशन क्लियर नहीं है। ये कुछ ऐसा समझो जैसे मान लो ये मेरा मोबाइल है और ये मैं हूं और ये आप लोग हो। अब एक बात बताओ, मेरे मोबाइल पे किसका फोन आ रहा है, क्या आपको पता चल रहा है? मुझे बस इतना बता दो। नहीं ना, तो डाउट हो गया। तो इसका मतलब मैं बोल दूं आपके सारे घर वालों का फोन मेरे फोन पे आ रहा है, आपके पापा का फोन मेरे फोन पे आ रहा है, आपके मम्मी का फोन मेरे फोन पे आ रहा है, तो ये कुछ भी हो सकता है, हो सकता है ना, इसीलिए यहाँ हो सकता है लिखा था, इसलिए ये वाला सही। ठीक है, क्लियर हुआ? हाँ, तो आपका answer only one and third follow. चलिए, अच्छा क्वेश्चन था आप लोग के कंफ्यूज करने के लिए। चलिए अगला देखिए, यहाँ पर व्यूअर, व्यूअर को क्या बोला है? X G C Y C T, तो F L A G S H I P, flagship, flagship. अब यहां देखो ध्यान से, जल्दी जल्दी देखिए और यहां पर बताने का कष्ट करिए कि क्या रिस्पॉन्स या क्या लॉजिक बन रहा है। अब देखो यहां पर, यहां पे खैर पास पास है दिख रहा है, बाईस से चौबीस प्लस दो, नौ से सात माइनस दो, माइनस दो, प्लस दो, माइनस दो और प्लस दो। लेकिन यहाँ देखो एक बात आपको समझ में आ रही होगी, ये दोनों वॉवेल हैं, ये तीनों वॉवेल हैं, जितने भी स्वर हैं यानी वॉवेल हैं उसमें हम लोग को माइनस टू करना है, और जितने भी हमारे व्यंजन हैं यानी कॉन्सोनेंट हैं उसमें हमें प्लस टू करना है, उसमें हमें क्या करना है, प्लस टू करना है। क्लियर है? Minus plus two minus two का लॉजिक नहीं है। हाँ, यही तो गड़बड़ी हो रही है, यही गड़बड़ी होगी, मुझे पता है कि हम ये सोचेंगे प्लस टू माइनस टू चल रहा है, अरे लाओ लपेट दें, और आप लपेटोगे तो आप लपेट जाओगे यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर ऐसा कतई नहीं हो रहा है। यहाँ पर लॉजिक क्या लग रहा है कि वॉवेल में माइनस टू, कॉन्सोनेंट में प्लस टू, तो यहाँ पर देखो प्लस टू, यहाँ भी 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 देखो प्लस टू।
तो सोलह और दो अट्ठारह बोले तो आर, आठ और दो दस बोले तो जे, उन्नीस और दो इक्कीस बोले तो यू, सात और दो नौ बोले तो आई, और यहाँ पर माइनस टू और माइनस, तो नौ में से दो चला जाएगा, कितना हो जाएगा सात। तो ये देख लो I U J G R, I U J G R, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं है, ये लो आपका आंसर बन जाएगा बी वाला। बताओ क्लियर हुआ? मेरा आंसर तो जी देखकर आ गया, जी जी। अभी क्लियर हुआ? हाँ, लेकिन गलत आंसर आया ना आप लोगों का। हाँ ठीक है, ठीक है बेटा, अगर आपका आंसर जी देख के आया तो बहुत अच्छी बात है, गुड। चलो क्लियर है, नेक्स्ट बताइए। अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है मेरे शेरों, निकाल करके बताओ इसका क्या आंसर है, जल्दी जल्दी। बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन, आप सारे मेरे शेर बना लोगे इस बात की श्योरिटी। खुश रहो बेटा। चलो जल्दी जल्दी निकालिए और बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा। तो बी आंसर सबसे पहले, ओके। <laughs> मेहमान भी गलत टाइम पे आ जाते हैं, अब क्या कर सकते हैं। हाँ वो एक मूवी है ना, अतिथि तुम कब जाओगे, ऐसा वाला हाल है। <laughs> चलिए यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर देखिए तो क्या दिख रहा है। अगर देखो बेटा यहाँ सिंपल है, अगर हम इसको लाना है, इसको लाना है यहाँ पर, तो देखो मैं अगर इसके स्क्वायर के आसपास जाऊँ थोड़ा सा हिंट मिल रही है। तो देखो ये तेरह का स्क्वायर और माइनस अगर मैं आठ का स्क्वायर कर दूं, तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन और माइनस आठ का स्क्वायर चौंसठ, तो कितना हो जाएगा, नौ में से चार गया पाँच, और ये देखो एक सौ पाँच, चलो हो गया। पंद्रह का स्क्वायर माइनस सात का स्क्वायर, क्या पंद्रह का स्क्वायर और माइनस सात का स्क्वायर, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस और माइनस सात सत्ते उनचास, तो कितना हो जाएगा एक सौ छिहत्तर हो जाएगा। आ गया यहाँ पर। तो सेम ऐसे ही सत्रह का स्क्वायर और माइनस नौ का स्क्वायर, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी, टू एट्टी नाइन, दो सौ नवासी माइनस इक्यासी कितना हो जाएगा दो सौ आठ, दो सौ आठ। Option number B is the final answer, option number B is the, बिल्कुल सही मुकेश राठौड़ सही आंसर है, बिल्कुल रोनी आर गेमिंग। क्लियर है सभी को दो सौ आठ, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे गए हैं सीजीएल के पेपर में, बहुत ज्यादा। और एक बात बता दूं, ये सीजीएल 2021 और 22 के पेपर को मिक्स करके क्वेश्चंस ला रहा हूं मैं अभी, ठीक है। आप लोग बढ़िया तरीके से रेगुलर क्लास करते रहिए, ठीक है, मस्त हम लोग तैयारी करेंगे। चलिए।
यहां पर देखिए ग्यारह है, दस है, इक्कीस है, चौदह है, छह है, एक सौ साठ है। बताइए, बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी से निकालिए तो, जल्दी जल्दी बताइए। बी ऑप्शन है, श्योर, सारे लोग सोच लीजिए। हम्म चलो ऑप्शन नंबर बी है ना, देखते हैं। यहां देखो ग्यारह है, दस है और इक्कीस है, ग्यारह है, दस है और क्या है, इक्कीस है। क्लियर है? बी ऑप्शन है, श्योर, यस सर बी। चलो देखो एक, एक हम यहाँ पर अगर देखने की कोशिश करें तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं, देखो ये तो इक्कीस है तीसरा नंबर, हाँ, तो हम ये कह सकते हैं कि थर्ड नंबर को हम डिवाइड करेंगे, जैसे देखो थर्ड नंबर को हम डिवाइड करेंगे फर्स्ट और सेकंड के एडिशन से, तो कितना आ रहा है देखो इक्कीस डिवाइडेड बाई इक्कीस, तो कितना आ जाएगा एक बराबर एक, जो भी कह लो। यहाँ पर आ गया। बताओ ये वाली बात समझ में आ गई सभी लोग को? यस। अब ये आ, हमारे को जो चेक करना था वो तो यही हो गया, वो क्या हो गया, यहीं पर हो गया। क्लियर है? कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं। अब यहाँ पर देखो ये चीज कैसे क्लियर हुई कि एक हमें कैसे लाना था, मतलब यहाँ तो एक आया, यहाँ पर हमारा क्या आ गया, एक आ गया। अब ये क्लियर कैसे करना है कि हमें क्या लाना है, तो देखो जैसे हमने यहाँ एडिशन किया है इसी को बराबर ग्यारह माइनस दस कर दो, बराबर ग्यारह माइनस दस करोगे तो कितना आ जाएगा, एक बराबर एक, ये लिख रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ एक बार इसको भी चेक करा देता हूँ। देखो एक सौ साठ डिवाइडेड बाई एक सौ साठ डिवाइडेड बाई चौदह प्लस छः फिर बराबर चौदह माइनस छः, तो ये कितना हो गया एक सौ साठ डिवाइडेड बाई बीस, तो ये हो गया आपका आठ बार। यहाँ देखो यहाँ भी कितना आ जाएगा आठ। अब ऐसा किस ऑप्शन में बन रहा है वो देखना है, देख लो।
एक तो कॉन्सेप्ट ये हुआ, ठीक है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को थोड़ा सा लेंदी लग रहा होगा। एक मेथड आपका ये हो गया, एक तो मेथड आपका ये हुआ, आप लोगों को थोड़ा सा थोड़ा सा लेंदी लग रहा होगा, ठीक है। एक दूसरा मेथड भी है, उसको भी देखते हैं हम लोग। क्या अगर मैं इन नंबर्स के स्क्वायर कर दूं, जैसे ये अभी देखना सेकंड मेथड बता रहा हूं, अगर मैं 11 का स्क्वायर माइनस दस का स्क्वायर कर दूं तो 11 का स्क्वायर 121 माइनस दस का स्क्वायर 100, देखो 21 आ गया। ऐसे यहाँ देखो 14 का स्क्वायर और माइनस छः का स्क्वायर, तो एक सौ छियानवे माइनस छत्तीस माइनस छत्तीस बराबर एक सौ साठ हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा एक सौ साठ हो जाएगा। आ रही बात समझ में सभी को? अब बताइए तो इस हिसाब से क्या हुआ, जैसे आपने कहा बी आंसर, तो 19 का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर, तो 19 का स्क्वायर नौ नौ इक्यासी, तीन सौ इकसठ माइनस एक सौ चौवालीस, तो कर दिए, ग्यारह में से चार गया सात आ जाएगा, हाँ उसके बाद क्या हो जाएगा पाँच, पाँच में से चार गया एक आ जाएगा, और तीन में से एक गया दो, दो सौ सत्रह। ऑप्शन नंबर बी बताओ ये क्लियर है? ठीक है, दो दो, हाँ बिल्कुल सही, ऑप्शन बी। एक मेथड मैंने आपको ये भी बताया इन सब क्वेश्चन के लिए। बेटा देखो नंदिनी बेटा क्वेश्चंस तो लगाने पड़ेंगे। अब देखो जब ढेर सारे हम क्वेश्चंस लगा चुके होते तो हमारे दिमाग में लॉजिक्स क्लिक करने लगते हैं और वही पेपर में क्लिक जो होता है वही हमारे काम आता है। जितने जल्दी क्लिक होंगे क्वेश्चंस वो हमारे लिए उतना ज़्यादा फायदेमंद, ठीक है। अच्छे क्वेश्चन है, आज के क्वेश्चंस का लेवल आप देख लीजिए, देख रहे हैं आप लोग, इस लेवल पे तैयारी रखनी है अपने आप को, चाहे प्री हो चाहे मेन, सब फोड़ के आओगे। हाँ स्क्वायर वाला इजी है, वो थोड़ा टफ लगा होगा बट वो कोई टफ नहीं था। हाँ चलो, और वो आप लोगों को पता है करिश्मा कहाँ मिलता है, मेरी क्लास में मिल ही जाता है। <laughs> चलिए यहां पर देखकर बताइए सभी लोग कि इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा, जल्दी जल्दी बताइए बताइए किस वाले ऑप्शन में हमारा आंसर बन रहा है, किस वाले ऑप्शन में हमारा आंसर बन रहा है। देखो यहां पर देखिए, बताइए बताइए बताइए, जल्दी जल्दी बताइए सभी लोग। बी ऑप्शन आ रहा है माही, हाँ कुछ लोग बी कुछ लोग डी। अब देखो सबसे पहले हम डिवाइड देखते हैं, तो डिवाइड देखो ये वाला जैसे एक दो तीन एक दो तीन, दो बटे पाँच हल तो हो जाएगा, लेकिन अगर दो बटे पाँच हल कर दिया आपने तो यहाँ पाँच पाँचों के बीस, बीस तो यहीं से मिल जाएगा, बीस तो यहीं से मिल जाएगा। फिर इक्कीस बनाना थोड़ा हमारे लिए मुश्किल होगा, तो ये ऑप्शन तो काट दीजिए, ठीक है। इस वाले पे आओ, पाँच बटे दस ये हल ही नहीं होगा, इसको भी काट दीजिए। अब बच्चे ये दो ऑप्शन, इन दोनों में ये चीज़ें हैं। देखो यहाँ से पाँच पच्चम पच्चीस अगर हमने करा भाग की वजह से, यहाँ मल्टीप्लाई है, अगर मल्टीप्लाई लिया तो ये पचास बन जाएगा और पचास से इक्कीस लाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ये भी काट दो। ये लो डी आंसर आ गया, बिना सॉल्व किए केवल माइंड के कैलकुलेशन से आंसर आ गया कि आंसर डी बनेगा, केवल माइंड में कैलकुलेशन से, ठीक है। तो आपने क्या करा, पच्चीस बटे पाँच प्लस दस गुणे दो और माइनस चार, तो पाँच पच्चम पच्चीस और बीस, बीस पाँच पच्चीस माइनस चार कर दोगे इक्कीस आ जाएगा, और डी आंसर बिल्कुल सही है बॉडमास के नियम से, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन निकालिए और बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन निकाल करके बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा। नहीं आपके कमेंट आ रहे हैं बेटा मुकेश, हाँ बिना सॉल्व के डी आंसर आ गया था, ये बात तो सच है। चलो यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन, ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है ना, इसको कंप्लीट करना है, करो। नहीं ऐसे नहीं बनाएगा, यहां से this one this one. अब यहां पर देखो ये वाला किस में दिख रहा है ऐसा, ठीक है, इसमें तो आ रहा है, ये तो बिल्कुल ही गलत है। अब बच्चे ये दोनों, इन दोनों को और देख लो, लेकिन इसमें एक लाइन ऐसे, ये सर्किल अंदर से चला गया, डी आंसर आ, डी आ रहा है, सी गलत है बेटा, सी गलत जवाब आ रहा है, डी आंसर मुझे तो लग रहा है, मुझे तो डी आंसर नजर आ रहा है। आप लोग बताओ, जितने लोग सी बता रहे हो क्या वो सही है? गलत जवाब है। आपका आंसर क्या है? डी, क्योंकि चलो अब आ गई वॉइस। हाँ एक सेकंड ना, चलो वॉइस आ गई ना, डन है। मैं ये कह रहा था कि आपकी जो ये क्लास है रोज सुबह दस बजे चलती है, रेगुलर लाइव आया करो, जिससे हम लोग धुआंधार तरीके से ऐसे ही करते रहेंगे पढ़ाई और क्वेश्चंस के लेवल को, ठीक है, ताकि हम अच्छे से लेवल पे तैयार कर पाए अपने आप। चलो यहाँ आ जाओ। यहाँ बोला है जी ए आर ए जी ई, इसको बोला है दस दस इक्कीस दस और फिर चौदह है। देन ऐसे मीडिया है, देन डायग्राम है, D I A G R A M diagram. ध्यान से देखो, वॉवेल और कॉन्सोनेंट के हिसाब से चलो, देखो जल्दी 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 बताइए तो। कुछ तो गड़बड़ लग रहा है मुझे। अच्छा दस दस दो बार है बेटा, दस यहाँ और है। अब ये देखो यहाँ क्या हो रहा है, आंसर दिख रहा है, सात है, एक है, अट्ठारह है, एक है, सात है और पाँच है। तो देखो यहाँ पर सात और तीन दस, एक और नौ दस, अट्ठारह और तीन इक्कीस, एक और नौ दस, सात और तीन दस, और ये देखो नौ और पाँच चौदह। तो प्लस तीन प्लस नौ प्लस तीन प्लस नौ प्लस तीन प्लस नौ प्लस तीन प्लस नौ और प्लस तीन, ये रहा। तो तेरह और तीन सोलह, सोलह बोले तो एम यानी सोलह, और चार और तीन सात, सात बोले तो सात बोले तो जी, मतलब जीरो सेवन ये रहा। सात, सात और सोलह सब में आ रहा है, नौ और एक दस, दस दस किसी में आया?
नहीं नौ नौ अट्ठारह, तो सात और अट्ठारह, सात अट्ठारह इसमें है, इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें भी है सात अट्ठारह। हाँ फिर तीन और एक चार, तीन और एक यहाँ पर देखो एक है, तीन है, नौ है, फिर तीन अगर जोड़ेंगे तो तीन और एक कितना हो जाएगा चार। हाँ लेकिन यहाँ एक अच्छी बात अगर आप लोग थोड़ा सा नोटिस करो तो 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 यहाँ ये वॉवेल है, ये भी वॉवेल है और ये भी वॉवेल है, वो बाई चांस अल्टरनेट में अपने आप आ रहा है। क्योंकि अगर हम यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखो ध्यान से, मैं इसे रफ करके साफ साफ लिखता हूँ और थोड़ा सा देखो, जीरो चार और तीन सात, जीरो सेवन एटीन, अगर मैंने यहाँ तीन जोड़ा तो ये तो चार बन जाएगा, लेकिन चार तो कहीं दिख ही नहीं रहा, ये देखो ना तो इसमें है, ना तो इसमें है, ना तो इसमें है। इसका मतलब यहाँ पर नौ जोड़ा जा रहा है, इसका मतलब यहाँ पर नौ जोड़ा जा रहा है, तो ये नौ प्लस नौ और प्लस ये हटाना पड़ेगा अब हमारे को। हमारा जो कॉन्सेप्ट बन गया वो ये था, अभी बताता हूँ। नौ यहाँ जोड़ते ही नौ कितना हो जाएगा, नौ और एक दस हो जाएगा, नौ और एक कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। क्लियर है, दस। उसके बाद ये देखो सात और तीन अगेन दस, अट्ठारह और तीन इक्कीस हो गया, नौ कितना हो जाएगा दस, और ये प्लस तीन हो जाएगा। यानी स्वर यानी जितने हमारे वॉवेल हैं उसमें हम प्लस नौ कर रहे हैं, जितने हमारे व्यंजन हैं उसमें हम लोग प्लस थ्री कर रहे हैं, जितने हमारे व्यंजन हैं उसमें हम प्लस थ्री कर रहे हैं। ठीक है, आई बात समझ में? डन है, देख लो बेटा। जो ज्ञान देने आए हो, क्या आपने आज तक एक को पेपर दिया है? हाँ, ज्ञान देना आपके लिए बहुत आसान है, लेकिन ज्ञान देने से पहले पेपर भी तो देना आपके लिए ज़रूरी है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, देखो जीरो सेवन जीरो सेवन टेन अठारह दस दस, जीरो से अठारह दस दस, फिर इक्कीस दस सोलह, इक्कीस दस सोलह, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डी। डी। कभी पेपर दिया हो तो पता चले कि प्री और मेंस होता कैसा है। ठीक है, चलो आ जाओ। ज्ञान देना हमेशा आसान होता है, ठीक है, कभी पेपर दो तो पता चले। हाँ, ऑप्शन से ही करना आसान है, नहीं ज्ञान देने आ जाते हैं। हाँ, कभी एक को पेपर दिया नहीं होगा, चपरासी का भी पेपर निकलेगा नहीं।
ठीक है। और, और मैंने जब सुनते नहीं हो बीच में घुस के ज्ञान मत दिया करो। मैंने क्या बोला है शुरू में तुमने तो सुना नहीं है कि मैंने कब के क्वेश्चंस कर रहे हैं और क्या करा रहा हूँ, ठीक है। अपना ज्ञान अपने ही पास रखो, दूसरे को ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, पता है बहुत ज्ञानी हूँ, ठीक है। चलो आ जाओ, यहाँ देखिए पेज को ऐसे मोड़ा, फिर बीच से मोड़ने के बाद ऐसे मोड़ दिया। अब ये है, इसको ओपन करेंगे, दिस वन ये ऐसे जाएगा और इसको इधर कर दो ओपन। अब देखो ये ऐसे किस में बना, इसमें भी बना है, इसमें भी है, इसमें भी है, लेकिन अब ये कटिंग चारों जगह तो जाएगी नहीं, तो ये काट दो। अब बचे ये तीन ऑप्शन। अब इन तीन ऑप्शन में से कौन सा वाला ऑप्शन बनेगा अब आपको वो देखना है और बताना है। जल्दी से देखो इन तीन में से कौन सा ऑप्शन बनेगा। देखो यहाँ यहाँ ये तो ठीक लग रहे हैं, इसमें भी ठीक लग रहा है, इस, इसमें ये गड़बड़ है देखो, क्योंकि ये इसके तरफ नहीं होना चाहिए ना, और यहाँ पर इसकी साइड बदल गई है ना, यहाँ पर इसकी साइड बदल गई है। हम्म, क्या पूछा है, कागज को टुकड़े को मोड़ने पर का क्रम जिस तरीके से आ, आ, हाँ तो देखो अब इस तरीके से अगर देखो डन है, थैंक यू बेटा। चलिए ए होगा, श्योर है। देखो अच्छा अब इधर आओ, मैं बना ही देता हूँ। <clears throat> जैसे ये गोला था, अब अगर हमने ये वाला ट्रायंगल ऐसे था, इसको जब हमने ओपन किया तो यहाँ एक कट आया, और ये जो ट्रायंगल है जो यहाँ से घूमेगा वो ट्रायंगल कैसे बनेगा, इस चूंकि साइड से जाएगा तो ऐसे बन गया। उसके बाद जब इसे हम ओपन करेंगे ऊपर की तरफ तो this type, this one and this type, ऐसा ए ही लग रहा है, ये गलत है, बाकी सब गलत है। ए वाला क्लियर, ए वाला ही क्लियर है, क्लियर है। बी कैसे होगा बेटा, ये चारों जगह कैसे चला जाएगा, देखो ना ये पेज यहाँ से ऐसे ओपन करा तो पहले तो ये कटिंग यहाँ से बस यहाँ तक ऐसे जाके ऊपर पूरी हो जाएगी, उसके बाद आधा पेज हो गया, अब ओपन करोगे तो ये कटिंग यहाँ से यहाँ ही जाएगी, ए वाला, ठीक है। चलो आज इस क्लास को यहीं पर रखा जाए, हाँ आज इस क्लास को थोड़ा सा ऐसे ही रखते हैं, ठीक है। सीबीआई, हाँ।
ठीक है, चलिए तो आज मैं इसको क्लास को यहीं रखूंगा, इस क्वेश्चंस को यहीं तक रखूंगा। अगर आप लोग भैया पेड क्लास में मेरे साथ पढ़ना चाहते हो तो अभी 11 बजे, अभी सुबह 11 बजे मेरी क्लास होती है, आप लोग वहाँ पर सारे लोग जुड़ जाइएगा मेरे साथ, ताकि आप लोग को अच्छे से वहाँ पर भी क्लासेस मिल सके। बैचेस अभी नए स्टार्ट हुए हैं उसमें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे, कल आप 10 बजे आइएगा। हाँ बेटा, अभी पेड क्लास भी है ना, उसकी थोड़ी सी प्रिपरेशन करनी होती है। कल से हम लोग टाइमली शुरू करेंगे, आज थोड़ा सा जो डिले था, टाइमली स्टार्ट होगा तो हम लोग टेन फोर्टी फाइव फिफ्टी पे जैसे हमेशा क्लास करते हैं वैसे करेंगे, ठीक है। होप सो आप लोग को सारी बातें अच्छे से समझ आई होंगी, आप लोगों ने क्वेश्चंस लगाए होंगे, एंजॉय किया होगा। आज के क्वेश्चंस का लेवल देख के आपको एक बात ज़रूर समझ में आई होगी, मेरा ये मानना है कि आपको एक्चुअली में मेहनत करने की ज़रूरत है। जब हम थोड़ी सी मेहनत करेंगे, हम अच्छे लेवल के क्वेश्चंस को लगाएंगे, तो पेपर में कुछ भी आ जाए, कैसे भी लेवल का क्वेश्चन दे दिया जाए। इवन मैं आप लोग को बताऊं, कल रात 10 बजे जो मेरी SSC adda पे क्लास चलती है, उसमें मैं करा रहा था जीडी का पेपर। जो बच्चे कल रात की 10 बजे की क्लास में थे उन्होंने देखा होगा जीडी के पेपर में इतनी बड़ी सिटिंग अरेंजमेंट आई थी भाई साहब, क्वेश्चन में कुछ नहीं था, सच में क्वेश्चन में कुछ नहीं था सिटिंग अरेंजमेंट के, लेकिन दो दो क्वेश्चन हर क्लास में आए थे, मतलब हर पेपर में आए थे। बेटा अगर आप लोग के पास महापैक होगा तो आप लोग को मेरी क्लास सबको मिल जाएगी, 11 बजे होती है, ठीक है। वैसे जो आपका फाउंडेशन बैच है और आईबी वाले बैचेस हैं उनमें मेरी क्लास है, ठीक है। चलो फिर आज के लिए इतना ही रखा जाए। होप सो आप लोग को मेरी बातें समझ में आई होंगी। अगर आप किसी बैच से जुड़ना चाहते हो तो आप वाई फोर सिक्स वन इस कूपन कोड का इस्तेमाल करके जुड़ सकते हो, ठीक है। Thank you so much. और एक बात और बतानी है, आज रात 10 बजे वाली क्लास में आप सब लोग जरूर जुड़िएगा। और कल मैं आप लोग के लिए एक इन्फॉर्मेशन लेकर आऊंगा कि जो आपकी नवंबर मंथ में वैकेंसीज लाइनअप है वो सब कौन कौन सी हैं, ठीक है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। हाँ बेटा कराते हैं रोनिया।